हमारे लिए सीरिया के दक्षिण में डेरा में चल रही जंग की रिपोर्टिंग करना बेहद मुश्किल है, क्योंकि सरकार बीबीसी को वहाँ जाने की अनुमति नहीं दे रही। जॉर्डन की सरहद पर स्थित डेरा एक महत्वपूर्ण शहर है। खास बात यह है कि साल 2011 में राष्ट्रपति असद के खिलाफ सबसे पहला बड़ा प्रदर्शन इसी शहर में हुआ था। सीरियाई सेना रूसी समर्थन के साथ धीरे धीरे लेकिन मजबूती से आगे बढ़ रही है। कुछ विद्रोही गुट इस जंग के वीडियो इंटरनेट पर डाल रहे हैं। उनका कहना है कि वो आत्मसमर्पण नहीं करेंगे। उन्हें हथियार और ट्रेनिंग देने वाले अमेरिका ने साफ किया है कि वो अब उनसे किसी मदद की उम्मीद न करें, लेकिन कुछ हथियारबंद दस्ते रूस की मध्यस्थता में आत्मसमर्पण पर बातचीत कर रहे हैं। एक बार फिर इस जंग के बीच आम लोग फंसे हुए हैं। ये फुटेज मुसरेफा गाँव में पिछले हफ्ते हुए हवाई हमले का है। स्थानीय रिपोर्ट्स के मुताबिक इस हमले में 12 बच्चों समेत 22 लोग मारे गए थे। इस ट्रक पर शवों के साथ हमले में बचे कुछ घायल लोग भी सवार हो गए थे। ऐसी खबरें हैं कि अस्पतालों पर भी बम गिराए गए हैं। यहाँ इतनी मौतें हो रही हैं कि लोगों को जल्दबाजी में दफनाया जा रहा है। अब इस इलाके पर भी सरकार का कब्जा हो गया है। ताज़ा लड़ाई की वजह से बड़ी तादाद में लोग बेघर हो गए हैं और सहायता एजेंसियों ने इन लोगों की सुरक्षा के बारे में गंभीर चिंता जताई है। जॉर्डन विस्थापितों की मदद कर रहा है, लेकिन पहले से ही करीब 10 लाख सीरियाई लोग जॉर्डन में शरण लिए हुए हैं। यही वजह है कि रिफ्यूजी यहाँ गोलन हाइट्स की सरहद पर जमा है। ये सीरिया का इलाका है जो इसराइल के कब्जे में है। इसराइल ने सहायता सामग्री भेजी है, लेकिन उनके दरवाजे भी शरणार्थियों के लिए बंद हैं। सीरियाई सेना ने शहर में एक विजय यात्रा भी निकाली है और वो कई शहरों को जीतकर ऐसी रैलियाँ करना चाहता है। ऐसा लगता है कि पश्चिम यूरोप के देशों और अमेरिका ने स्वीकार कर लिया है कि सीरिया की जंग में जीत बशर अल असद की ही होगी। अभी जंग खत्म नहीं हुई है, लेकिन राष्ट्रपति असद मजबूती से अपनी गद्दी पर बने हुए हैं और एक के बाद एक करके वो अपने दुश्मनों को ठिकाने लगा रहे हैं।